हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TET point Mohammad Yusuf Ali के संग। आज हम बातचीत करने जा रहे हैं स्कूल एक जुलाई 2021 से खुलने जा रहे हैं, जिसके के पश्चात हमें सभी शिक्षकों को कुछ कार्य करने होंगे। वो क्या-क्या कार्य करने होंगे देखते हैं इस वीडियो के अंतर्गत। कोविड नाइन्टीन के दृष्टिगत कक्षा एक से आठ तक के विद्यालय में पठन पाठन के संबंध में जुलाई से खुल सकेंगे विद्यालय, लेकिन बच्चों के लिए नहीं। जानिए किन किन कार्यों के लिए परिषदीय स्कूल खुलेंगे, क्या-क्या कार्य करने होंगे सभी शिक्षकों को। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन सर्वप्रथम प्राप्त हो सके। और साथ ही यदि आपको यदि आप हमारे YouTube चैनल के व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं आज के वीडियो के शीर्षक की तरफ। जुलाई से खुल सकेंगे परिषदीय विद्यालय पर बच्चों के लिए रहेगी बंदी, आदेश जारी। जानिए किन किन कार्यों के लिए परिषदीय स्कूल एक जुलाई से खुलेंगे। जुलाई में शुरू होंगे यह कार्य, कौन से कार्य शुरू होंगे देखते हैं। शत प्रतिशत बच्चों के विद्यालयों में नामांकन कराना आवश्यक होगा। तो अभी तक कोविड नाइन्टीन के कारण सभी विद्यालय बंद चल रहे थे। अब जुलाई से सत्र प्रारंभ होगा और उसमें हमें जितने भी बच्चे हैं उनका नामांकन कराना होगा। कोई बच्चा छूट न जाए इसका ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट POINT है, मध्याह्न भोजन योजना के तहत भेजी गई परिवर्तन लागत की धनराशि छात्र छात्राओं एवं अभिभावकों के खाते में प्रेषित करना और मिले खाद्यान्न का वितरण करना। जिन साथियों का अभी मध्याह्न भोजन और परिवर्तन लागत अभी खाते में प्रेषित नहीं हुई है वे उसका प्रेषित कर दें, और जिन साथियों का अभी खाद्यान्न का वितरण नहीं किया किया गया है वो अब जुलाई में कर दें। वैसे इस माह में सभी लोगों ने बांट दिया होगा, वितरण कर दिया होगा, लेकिन अगर कुछ रह गए हैं तो वो जुलाई में कर दें।
नेक्स्ट POINT है निःशुल्क पाठ्य पुस्तकों का वितरण। अब बच्चे स्कूल नहीं आएंगे, लेकिन हमें उन बच्चों को पाठ्य पुस्तकों का वितरण करना होगा। और नेक्स्ट POINT है परिषदीय विद्यालयों में ऑपरेशन कायाकल्प की गतिविधियों को पूर्ण पूरा करना। और जिन विद्यालयों में अभी ऑपरेशन कायाकल्प की गतिविधियां पूर्ण नहीं हुई हैं, वे प्रधानाध्यापक इन गतिविधियों को पूर्ण करा लें। और नेक्स्ट POINT है मिशन प्रेरणा के तहत ई पाठशाला का संचालन। जैसे कि आप बखूबी ई पाठशाला का संचालन कर रहे हैं, इसी तरह से इसमें एक दो कड़ी और जोड़ी जाएगी, तो उनका भी संचालन करना है ताकि बच्चे का नुकसान ना हो पाए। आगे चलते हैं। जिला प्रशासन व शिक्षा विभाग की ओर से अन्य महत्वपूर्ण कार्य व दायित्वों का संचालन। और जिला प्रशासन तथा शिक्षा विभाग की तरफ से जो आदेश प्राप्त हुए हैं, जो कार्य हमको पूर्ण करने हैं, जिन दायित्वों को हमें सौंपा गया है, उनका कार्य हमको करना है, उनका संचालन पूर्ण रूप से करना है। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। प्रयागराज बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक विद्यालय एक जुलाई से खुल खुलेंगे, लेकिन छात्र छात्राओं को स्कूल बुलाने की अनुमति नहीं है। केवल शिक्षक व शिक्षणोत्तर कर्मचारियों को आना होगा। उन्हें विद्यालयों के नामांकन सहित अन्य प्रशासनिक कार्य करने की अनुमति दी गई है। छात्र छात्राओं की ऑनलाइन पढ़ाई ई पाठशाला के माध्यम से जारी रहेगी। तो इसमें कोई आदेश इस प्रकार का नहीं है, ये बघेल सिंह सचिव जी का आदेश है। तो कोई भी इस आदेश के खिलाफ नहीं जाएगा, कोई भी बच्चों को घर पर नहीं, स्कूल पर नहीं बुलाएगा। सभी ई पाठशाला के माध्यम से कार्य संपन्न कराएंगे और जिस प्रकार से गतिविधि दी गई हैं उन्हीं प्र, उसी प्रकार से बच्चों को गतिविधि कराएंगे। परिषद शिक्षा सचिव प्रताप सिंह बघेल ने सभी बेसिक शिक्षा अधिकारियों और मंडलीय सहायक शिक्षा निदेशकों बेसिक को भेजे निर्देश में कहा कि कक्षा एक से आठ तक के प्राथमिक व उच्च प्राथमिक स्कूलों में शिक्षक व कर्मचारियों को प्रशासनिक कार्यों के लिए आने की अनुमति दी जा रही है।
विद्यालय केवल प्रशासनिक कार्यों के लिए खोले जा रहे हैं। केवल इसमें प्रशासनिक कार्य किए जाएंगे, नामांकन किया जाएगा। जो उपरोक्त हमने अभी विवरण बताया है, बिंदु बताए हैं, उन्हीं पर कार्य किया जाएगा और जो आदेश आगे आएंगे उनका पालन किया जाएगा। अपनी तरफ से कोई भी अध्यापक, कोई भी साथी किसी बच्चे को स्कूल नहीं बुलाएगा। छात्र छात्राओं का पठन पाठन ई पाठशाला के माध्यम से जारी रहेगा। बीती 19 मई को जारी आदेश के तहत कोरोना संक्रमण की वजह से 30 जून तक स्कूल बंद रहने के आदेश थे। 1 जुलाई से शिक्षक व कर्मचारियों के आवश्यकता अनुसार विद्यालय पहुंचने की अनुमति दी जा रही है। अगले आदेश तक छात्र छात्राओं को विद्यालय में उपस्थित नहीं होना है। एडेड स्कूलों के संबंध में प्रबंध समिति देगी निर्देश। सचिव ने निर्देश दिया है कि प्रदेश में कक्षा आठ तक के मान्यता प्राप्त एडेड विद्यालयों में शिक्षक व शिक्षणोत्तर कर्मचारियों की उपस्थिति के संबंध में विद्यालय की प्रबंध समिति आवश्यक निर्देश देने के लिए अधिकृत होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। बेसिक शिक्षा परिषद से जुड़े प्रदेश के पहली से आठवीं तक के परिषदीय विद्यालय एक जुलाई से खुल जाएंगे। इस दौरान छात्र छात्राओं के लिए स्कूल बंद रहेंगे। परिषदीय विद्यालयों में शिक्षकों को आवश्यकतानुसार विद्यालय बुलाया जाएगा। दूसरे बोर्ड से जुड़े मान्यता प्राप्त विद्यालयों में शिक्षकों एवं शिक्षणेतर कर्मचारियों की उपस्थिति के लिए प्रबंधन निर्णय लेगा। इससे पहले विद्यालयों को 30 जून तक बंद रहने, बंद रखने का निर्देश दिया गया था। सचिव बेसिक शिक्षा परिषद प्रताप सिंह बघेल की ओर से जारी सूचना में कहा गया है कि स्कूल खोले जाने की अवधि में शत प्रतिशत बच्चों का विद्यालय में नामांकन कराना होगा। मिड डे मील की धनराशि को छात्र छात्राओं अभिभावकों के बैंक खाते में समय से भेजने की व्यवस्था करनी होगी। निःशुल्क किताबों का वितरण, मिशन प्रेरणा के कार्यों में सहयोग व जिला प्रशासन एवं शिक्षा विभाग के कार्यों में सहयोग करना होगा।
यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। ये कार्य जो हमें दिए गए हैं कोविड नाइन्टीन के पश्चात ये एक जुलाई से विद्यालय खुलने जा रहे हैं और एक जुलाई के पश्चात हमें ये जितने भी कार्य दिए गए हैं इनको हमें सही अंजाम तक पहुंचाना है और नवीन बच्चों का नामांकन कराना है। और यदि हमारे खाद्यान्न का वितरण नहीं किया गया है तो उन खाद्यान्न का वितरण भी हमें कराना है। और किसी प्रकार से भी हमें हमारी तरफ से बच्चों को पढ़ाई का नुकसान नहीं होना चाहिए। हमें बच्चों के अभिभावकों और जितने भी अभिभावक हैं, पेरेंट्स हैं, उन सभी से अनुरोध करना होगा कि बच्चों को कुछ समय के लिए लेकर बैठें, क्योंकि कुछ अभिभावक तो सजग होते हैं लेकिन सभी अभिभावक सजग नहीं होते हैं। उनको हमें प्रेरित करना होगा और प्रेरित करने पर वो बाखूबी बच्चों को पास लेकर बैठेंगे, व्हाट्सएप से जुड़ी गतिविधियों को पूर्ण कराएंगे या जो भी आप कार्य करा रहे हैं, चाहे टीवी दूरदर्शन पर हो, चाहे व्हाट्सएप ग्रुप पर हो, जो भी आप कार्य करा रहे हैं, कार्य गतिविधि करा रहे हैं, वो सही ढंग से कर पाएंगे, क्योंकि आप स्कूल में पहुंच जाएंगे। स्कूल में पहुंचने के पश्चात आप अभिभावकों से जुड़ पाएंगे और उनसे संपर्क कर पाएंगे, मोबाइल नंबर और अच्छी तरह से ले पाएंगे। इसलिए आप अच्छी तरह से काम कर सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। ये प्रताप सिंह बघेल, सचिव, बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज की तरफ से आदेश था। TETPOINT by Mohammad Yusuf Ali. धन्यवाद।